नमस्कार, मैं हूँ Manoj Manu. भारतीय लोकतंत्र के लिए इतिहास में आज वो हुआ जो पहले कभी नहीं देखा गया और इसकी शायद ही किसी ने कल्पना भी की होगी। सुप्रीम कोर्ट के चार वरिष्ठ जजों द्वारा Press Conference करके सुप्रीम कोर्ट की कार्यशैली पर सवाल उठाए जाने की खबर ने लोकतंत्र के तीसरे स्तंभ को हिलाकर रख दिया। Justice Chelameswar, justice Ranjan Gogoi, justice Madan Lokur और जस्टिस Kurian Joseph ने मुख्य न्यायाधीश Dipak Misra पर बड़ा आरोप लगाया। चारों ने सुप्रीम कोर्ट प्रशासन पर सही काम नहीं करने का आरोप लगाते हुए इसे लोकतंत्र के लिए खतरा बताया। जजों की इस Press Conference के बाद न्यायिक व्यवस्था से जुड़ी हस्तियों की प्रतिक्रिया आना भी स्वाभाविक था। कोई जजों की आवाज से अपनी आवाज मिलाता दिखा तो कोई उनके मीडिया में आने से नाराज दिखा। वहीं retired justice R S Sodhi ने चारों जजों के खिलाफ महाभियोग चलाने की मांग की है। वरिष्ठ वकील उज्जवल निकम ने तो इसे न्यायपालिका के लिए काला दिन बता दिया है। लेकिन सवाल यह है कि क्या वाकई देश की सबसे बड़ी अदालत में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा? और इससे भी बड़ा सवाल है कि क्या हालात इतने खराब हो गए हैं कि न्यायाधीशों को मीडिया के सामने न्याय की गुहार लगानी पड़ रही है। आज इसी पर होगी बड़ी बहस। बड़ी बहस पर चर्चा के लिए मेरे साथ मौजूद हैं वरिष्ठ अधिवक्ता मुरारी तिवारी, इसके साथ साथ जस्टिस एस एन अग्रवाल और एक्टिविस्ट सुभाष अग्रवाल होंगे। लेकिन सबसे पहले एक नजर कुछ तस्वीरों पर। हम नहीं बोले तो लोकतंत्र खत्म हो जाएगा और हम नहीं बोले तो लगेगा कि हमारी आत्मा मर गई है। यह बात किसी और ने नहीं बल्कि सुप्रीम कोर्ट के चार जजों ने आज मीडिया के सामने रखी। उन्होंने कहा है कि हम मुख्य न्यायाधीश से दो महीने से कुछ बातें कह रहे हैं, लेकिन वो सुनने को तैयार नहीं है। आप सोचिए, एक आम आदमी को न्याय नहीं मिलता है तो वो उसके ऊपर जाता है।
और उसके बाद व्यवस्थाओं से न्याय नहीं मिलता है तो वो निचली अदालत, उसके बाद फिर ऊपरी अदालत और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट यानी कि उच्चतम अदालत, उच्चतम न्यायालय में पहुंचता है। लेकिन जब उच्चतम न्यायालय के ही न्यायाधीश कहें कि हमें न्याय मिल नहीं रहा, तो इसे हम क्या समझें? क्या ये देश के लिए काला दिन है या देश के लिए कुछ और है, या किसी एक लोकतंत्र बचाया गया है, या ये आत्मा को बचाने के लिए दिया गया बयान है, दी कही गई बात है? हम इस मुद्दे पर चर्चा करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले मेरे साथ मौजूद हैं वरिष्ठ अधिवक्ता मुरारी तिवारी। मुरारी साहब, मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि आज जो हुआ वो क्या था और अब क्या होने वाला है और कैसे इसकी भरपाई होगी?
ये जो आज की घटना हुई है एक बहुत बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण है। <clears throat> जो भी न्यायपालिका से कनेक्टेड है, चाहे वो एडवोकेट है, चाहे वो जज हो, इवन कि जो जनता जो वहाँ न्याय लेने के लिए जाती है उन सब के लिए ही एक बहुत बड़ा झटका है कह सकते हैं आप, क्योंकि डेमोक्रेसी में जैसा कि हमारे जो तीन पिलर हैं उनमें से जुडिशरी एक अपने आप में एक बहुत बड़ा पिलर है।
जी,
और लास्ट में जो एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेटिव्स का जो रवैया था जिस हिसाब से हमारे देश में, उसको देखते हुए लोगों का विश्वास कहीं ना कहीं जुडिशरी में टिकता था कि अल्टीमेटली अगर हर जगह से कोई चीज़ ख़त्म हो गई तो जजेस हैं, कोर्ट जाएंगे, न्याय वहाँ से मिलेगा।
जी।
अब इस जो Press Conference हुआ इससे एक चीज़ समझ में आ रही है, जितना सिंपल ये लेटर दिखता है, जितना सिंपल ये बात दिखती है, उतनी बात सिंपल है नहीं।
जी।
क्योंकि अगर इतनी ही बात है कि मैटर कहाँ मार्क हो रहे हैं, क्यों मार्क नहीं हो रहे हैं, तो ये कोई इशू नहीं है। ये कहीं ना कहीं बहुत पुराना जो अंदर ही अंदर एक एंग्विश है या जो भी आप समझ लें इसको। और ये तो मुझे लगता है कि बहुत बड़ी बात है जो अभी बात पूरी पूरी बात वहाँ
नहीं, जो पत्र लिखा गया, चार जजों ने जो बात की गई, क्या आपको उससे लगता है, क्योंकि आप तो सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं, क्या आपको उससे लगता है कि सुप्रीम कोर्ट में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा? किस ओर इशारा किया गया है?
देखिए, हमें तो किसी को भी उस पूरे प्रोसेस में इंटरफेयर करने का कहीं कोई अधिकार ही नहीं है।
जी।
एक आम आदमी को क्या, किसी बड़े वकील को भी उस सिस्टम में आपको झांकने का कोई अधिकार नहीं है। आपने सुना होगा कि फ्री इंडिपेंडेंट जुडिशरी है, इसमें किसी का कोई दखल अंदाजी नहीं है।
जी।
आज जो एक चीज़ नई लग रही है, जो हमें, मेरा भी 27 इयर्स की वकालत हो गई, जो एक चीज़ नई लग रही है, क्योंकि जुडिशल ऑफिसर्स कभी Press Conference करते नहीं है, आपको सच्चाई बताऊं।
जी। जी जी जी।
आज इसीलिए एक बहुत बड़ी घटना लग रही है कि why why address to public, it means कि कहीं ना कहीं कोई मैकेनिज्म काम नहीं कर रहा है, कहीं ना कहीं कहीं कोई सिस्टम काम नहीं कर रहा है, इसीलिए हाँ
ji. नहीं तो जो व्यवस्था है, व्यवस्थाओं में जो शिकायत करने की बात है या जो कदम है, मतलब उनसे भी थक गए ये चारों जज, उन पर भी भरोसा नहीं रहा इन चारों न्यायाधीशों को।
ये अभी ये मनोज, ये तो सुनने वाले ही यही हैं, सुप्रीम कोर्ट से बड़ी कोई कोर्ट तो नहीं है हमारे लिए।
जी जी।
हर जगह से आपने देखा होगा अपील, ट्रायल सब खत्म हो जाता है अल्टीमेटली।
नहीं, क्या राष्ट्रपति को भी पत्र लिखा जा सकता था? अगर ये अपनी बात कहना चाहते थे तो राष्ट्रपति को भी पत्र लिखकर इन बातों का जिक्र कर सकते थे।
अब अब ये हो सकता था, अब, अब लेकिन इसलिए तो आपको ओपनिंग वर्ड ही मैंने बोला कि दुर्भाग्यपूर्ण है।
जी।
जुडिशरी के लिए हर आदमी आज यही महसूस कर रहा है कि कुछ ना कुछ और रास्ता भी निकल सकता था, या हो सकता है कि इसी में कोई अच्छाई निक, निकल गया है सामने।
जस्टिस अग्रवाल हमारे साथ मौजूद हैं। अग्रवाल साहब, जो हुआ उस पर तरह तरह की बातें हो रही हैं और तिवारी साहब कह रहे हैं कि हो सकता है कि इसमें बहुत सारी कुछ अच्छी बातें भी निकल कर हो आ जाएं। बहुत सारी विसंगतियां होती हैं, कितनी अच्छी व्यवस्था हो लेकिन उसमें कुछ ना कुछ विसंगतियां होती हैं, लेकिन उन विसंगतियों का अर्थ ये निकले, उन विसंगतियों का परिणाम ये निकले, क्या इसकी उम्मीद किसी ने की थी? या मान लिया जाए कि दम घुट रहा था इन चारों न्यायाधीशों का उस व्यवस्था में, उसके बाद परिणाम ये।
मनोज जी, जो आपका ये प्रश्न है कि इस हर सिस्टम के अंदर जो है हर उस घटना के पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट होते हैं। मेरा ये मानना है कि आम आदमी जो है उसका आखिरी विश्वास वो हमेशा कोर्ट की तरफ देखता है न्याय के लिए, और आज जो घटना हुई है उससे पूरा देश हिल गया है।
जी।
आम आदमी का विश्वास जुडिशरी से कहीं ना कहीं डगमगाया है। तो इस सिस्टम के अंदर जो ये फाइट, जो डोमेस्टिक फाइट थी, इसको हमें थर्ड पार्टी तक नहीं ले जाना चाहिए था।
जी।
ये मीडिया, मैं समझता हूँ कि ये सिचुएशन हम अवॉइड कर सकते थे अगर पॉसिबल था। जो ये कहा जा रहा है कि सिस्टम के अंदर जो आपस में जजेस के अंदर मतभेद आज के नहीं है, ये बहुत समय से चले आ रहे हैं परंपरागत, लेकिन ये जो आपसी मतभेद होते हैं, ये आपसी मतभेद आपस में ही सुलह करके अंदर ही अंदर सुलझाने चाहिए। पब्लिक डोमेन में ऐसे मुद्दे मैं समझता हूँ नहीं आने चाहिए। इससे लोगों का विश्वास तरह तरह के सवाल उठाता है, तरह तरह के शक पैदा करता है। तो हमें इस सिस्टम को और कोई रास्ता ढूंढना चाहिए था, अवश्य कोई ना कोई रास्ता निकलता। तो ये इससे पूरे देश को की बदनामी हुई है, पूरे जुडिशियल इंस्टीट्यूशन को जो है इससे रेपुटेशन पे, इंस्टीट्यूशन की रेपुटेशन पे आंच आई है। तो इस आंच को जो है, जो कि भरपाई नहीं की जा सकती किसी भी तरीके से, ऐसा न्यायिक प्रणाली में मेरी जानकारी में पहली बार ऐसा हुआ है कि जबकि सुप्रीम कोर्ट के
जस्टिस अग्रवाल साहब, आपने ये बताया कि इसकी भरपाई नहीं की जानी चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए क्योंकि देश में एक गलत संदेश गया है।
लेकिन एक बात तो आप मानते हैं कि देश की सर्वोच्च अदालत के ये चारों न्यायाधीश थे और इन्होंने बड़ी सोच समझकर, क्योंकि आगे भी ये देश के कई मामलों पर अपना निर्णय सुनाएंगे, ये फैसला सुनाएंगे, अब भी सुप्रीम कोर्ट में जज हैं, तो बड़ी ही सोच समझकर इन लोगों ने ये Press Conference की होगी और देश के तीस, लोकतंत्र के तीसरे स्तंभ ने अपनी पीड़ा को लोकतंत्र के चौथे स्तंभ को बता दिया। या ये मान लिया जाए कि ये सभी जजों को लगा कि हम जहां पर भी जाएंगे हमें इस समस्या का निराकरण नहीं मिलेगा, इसलिए क्यों ना हम लोकतंत्र के चौथे स्तंभ के पास चलते हैं, अपनी मन स्थिति को, अपनी पीड़ा को बताते हैं, कम से कम देश को तो मालूम चले कि जिस पर इतना भरोसा किया जाता है वहां की वस्तु स्थिति है क्या।
मनोज जी, मेरा ये मानना है कि ये सिस्टम जो है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के तीन इंपॉर्टेंट पिलर हैं, जुडिशरी, एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेशन।
जी,
इन तीनों को जो है, तीनों सिस्टमों को अपने अपने दायरे में काम करना चाहिए। ये जो आज फाइट हुई है, जो पब्लिक डोमेन के अंदर बात आई है, इससे कहीं ना कहीं इंस्टीट्यूशन को इतनी भारी क्षति पहुंची है जो कि हर घर के अंदर भी अगर आप देखें, घर में भी जो परिवार के सदस्य होते हैं उनके अंदर भी मतभेद होते हैं।
जी,
उसका मतलब ये नहीं है कि घर में, घर की फाइट जो है हम बाहर पब्लिक डोमेन में लाएं और पब्लिक डोमेन के अंदर जो है कभी भी ऐसी फाइट आती है उसका फायदा हमेशा बाहर की जो
लेकिन अग्रवाल साहब ये घर नहीं है, ये, ये उच्चतम न्यायालय है और उच्चतम न्यायालय में कुछ ऐसा घट रहा है जिससे देश को नुकसान हो रहा है, जिससे देश को नुकसान हो रहा है।
नहीं, ठीक है, ये इंस्टीट्यूशन है, जुडिशियल फैमिली है, तो
आज इन चार जजों ने यह बात कही है, इसके पहले भी देश की बड़ी हस्तियों ने यह कहा है कि न्यायिक प्रणाली या न्याय की व्यवस्था में जो चल रहा है वो सब कुछ बेहतर नहीं है।
नहीं, देश को जो
उस वक्त लोगों ने नहीं सुना, उस वक्त लोगों ने उन्हीं को गलत समझा। आज वो बात साबित हो चुकी है, आज वो बात सामने आ चुकी है। देश के चार न्यायाधीश कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त वो चल रहा है वो बेहतर नहीं है, वो देश के लिए ठीक नहीं है, वो लोकतंत्र के लिए ठीक नहीं है। तो इसमें गलत क्या है? ये घर नहीं है, ये, ये न्यायपालिका है, ये उच्चतम न्यायालय है जहां पर पूरा देश न्याय के देवता को देखता है और उम्मीद करता है न्याय की, लेकिन वहीं पर न्याय नहीं, वहीं पर गलत नहीं। तो अगर वहां कुछ गलत नहीं हो रहा तो क्या वो देश के सामने नहीं आना चाहिए? इसमें गलती क्या है?
मन, मनोज जी, ऐसा है, ये देश के सामने आना चाहिए, देश के सामने आ, आती भी है हर सिचुएशन, क्योंकि जुडिशरी जो है मतलब खाली ऑफिस में बैठ करके काम नहीं करती।
जी,
जुडिशरी डेमोक्रेसी जुडिशरी के अंदर मानी जा चलती है। दो वकीलों को सुना जाता है, सारी चीजें जो भी हो रही हैं लॉयर्स कॉरिडोर्स के अंदर बात होती हैं, लेकिन उसका मतलब ये नहीं कि हम पब्लिक डोमेन में ला करके अपने इंस्टीट्यूशन को मतलब डैमेज करें।
जी,
आपस में बैठ के बात करो। आपके मतलब जुडिशरी के पास इतनी पावर है, जजेस के पास, जुडिशियल जुडिशरी जो है हमेशा रेस्ट्रेंट में काम करती है, बहुत रेस्ट्रेंट है जुडिशरी के ऊपर जो है, तो आपस में बैठ के ही सुलह करनी चाहिए, क्योंकि ये जो मतभेद आप हमें तो ये पता नहीं है कि जुडिशरी उनके आपस में क्या प्रॉब्लम्स हैं, क्या प्रॉब्लम नहीं है। इंटरनल एडमिनिस्ट्रेशन की बात है, इंटरनल एडमिनिस्ट्रेशन तो इंटरनली सेटल होना चाहिए। तो अभी पब्लिक तो कई तरह की अटकलें लगा रही है, मतलब ये कॉरिडोर ओपिनियन बन जाती है।
जी।
तो हमें उस चीज़ को, ये मैं मानता हूँ कि जो चार हमारे वरिष्ठ जजेज हैं, ये ऑनरेबल जजेज हैं, मतलब और एक्सपीरियंस्ड हैं, इन्होंने लाइफ देखी है जुडिशरी के अंदर। और जैसे आपने कहा दम घुट रहा था, पब्लिक चौथे सिस्टम के सामने आए, मीडिया के सामने, नेशन के सामने आए, नेशन को बताया कि भाई all is not well.
जी। Ji.
So एक बैलेंस क्रिएट करना चाहिए। मेरी राय तो इसमें यह है कि मतलब हमें अपने इंस्टीट्यूशन की प्रोटेक्शन करनी चाहिए।
हो सकता है कि वो जज थक गए हों। सुभाष जी मेरे साथ मौजूद हैं, एक्टिविस्ट हैं, न्यायिक व्यवस्था को लेकर उन्होंने बहुत काम किया है। सुभाष जी, मैं आपसे पूछना चाहता हूं, क्योंकि पूरे देश को न्याय की उम्मीद होती है और इसलिए भी जो न्याय की देवी होती है उसकी आंखों पर पट्टी बंधी होती है, वो सबूतों के आधार पर, बयानों के आधार पर, गवाहों के आधार पर फैसला करती है। लेकिन यहां तो जज ही इंसाफ मांग रहे हैं और उन्हें इंसाफ नहीं मिला। उन्होंने कहा कि हम दो महीने से मुख्य न्यायाधीश के पास जा रहे हैं, हमें नहीं मिल रहा और जो भी कुछ हो रहा है वो गलत हो रहा है, लोकतंत्र के लिए खतरा है, कल को कोई ये ना कहे कि हमारी आत्मा मर गई है। तो इस बात को लेकर ये चीजें सामने आ रही हैं। मैं आपसे जानना चाहता हूं, जो हुआ वो क्या गलत हुआ? क्योंकि अगर एक उंगली आप किसी की तरफ दिखा रहे हैं तो तीन उंगली भी आपकी तरफ आती है।
देखिए, जो हुआ दुर्भाग्यपूर्ण हुआ, गलत नहीं हुआ। पर मैं आपको एक बात बता दूं, इसका जिम्मेवार हमारा पॉलिटिकल सिस्टम इसलिए है कि जिस दिन राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट में मेरी पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में लगी और सीआईसी के वर्डिक्ट्स आए, आज तक वो कोर्ट में स्टे में पड़े हुए हैं। और उसके बाद मैंने अनेकों बार सुझाव लिखे और सिस्टम में भी आया कि इनका जजेस का कुछ तरीका इम्पीचमेंट के अलावा भी निकालना चाहिए, गिल्टी फाउंड जजेस का और तरीका होना चाहिए।
जी।
आज अगर ये सिस्टम ठीक होता, जैसा तिवारी जी ने कहा कि राष्ट्रपति को पत्र लिख सकते थे, लिख सकते थे, पर अगर आरटीआई एक्ट में उसको हम ला सक निकाल सकते थे उसके पत्र के पत्राचार को, तो मेरा एक जो सीआईसी का वर्डिक्ट है वो यही कहता है कि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस से जो कॉरेस्पॉन्डेंस है, सीआईसी का वर्डिक्ट था कि वो दे दो, और वो सुप्रीम कोर्ट की आज 2010 से उसके ऊपर स्टे लगा हुआ है। पहले डिवीजन बेंच बनी, उसने कहा लार्जर बेंच बनाओ, 2010 में डिवीजन बेंच ने लार्जर बेंच के लिए कहा, अगस्त 2016 में लार्जर बेंच ने कहा कॉन्स्टिट्यूशन बेंच बनाओ, पता नहीं वो कब डिसाइड होगा।
जी। जी।
तो अगर, और वो बड़ी सिंपल चीज़ थी, करप्शन के बारे में थी।
जी।
मद्रास हाई कोर्ट के एक जज ने चीफ जस्टिस को लिखा था कि किसी यूनियन मिनिस्टर ने मेरे को प्रेशराइज करने की कोशिश करी, मैंने उसके ऊपर मांगा था, वो तक देने को तैयार नहीं है। अगर ये चार्जर राष्ट्रपति महोदय को लिख देते तो वो भी बिल्कुल अलमारियों में बंद होकर रह जाता, कभी पब्लिक में नहीं आता। इसलिए इन जजों को ये अवांछित तरीका मजबूरन अपनाना पड़ा है।
तिवारी जी, एक चीज तो है कि नुकसान तो हुआ है, न्यायिक पालिका पर हर कोई भरोसा करता है और उस भरोसे में अब क्या स्थिति होगी ये देखना होगा। लेकिन सुप्रीम कोर्ट में जो चीज़ें आई हैं अब अब क्या हो सकता है, क्योंकि प्रधानमंत्री Narendra Modi ने भी इस पर बैठक की है और उनके सामने भी इस बात को लेकर एक गंभीर चिंता होगी, क्योंकि देश के लोग इस मामले पर चर्चा कर रहे हैं, हर व्यक्ति हर राज्य में, हर ज़िले में, हर नुक्कड़ में, हर पंचायत में इस बात को लेकर चर्चा हो रही है। तो अब क्या हो सकता है, क्योंकि चार जजों ने आरोप लगाया है, मुख्य न्यायाधीश के ऊपर आरोप लगा है, अब क्या हो सकता है?
मनोज जी, जो ले, जो लीगल सिचुएशन है, <clears throat> ये सुप्रीम कोर्ट के चारों परमानेंट जज हैं और सीनियर जजेस हैं, कॉलेजियम के जजेस हैं, और जो इनका एलिगेशन है वो सीजेआई के खिलाफ है।
जी।
तो ये पांचों जज आप कह सकते हैं कि परमानेंट सुप्रीम कोर्ट के सीनियर मोस्ट जजेस हैं।
हम्म।
और हमारे यहाँ किसी भी जज के खिलाफ कोई कार्रवाई करने का बहुत टेढ़ा तरीका है, वो कोई कुछ नहीं हो सकता।
हम्म।
ये कॉन्स्टिट्यूशनल इम्यूनिटी मिली हुई है और यहाँ पर किसी के खिलाफ कुछ नॉर्मल सिचुएशन में होने का कोई सिचुएशन ही नहीं है।
हम्म।
अगर बहुत गवर्नमेंट में will power हो और ऐसा कोई सबूत हो, ऐसी कोई सिचुएशन हो, तो आपने इम्पीचमेंट का सुना होगा, लेकिन वो भी बहुत बड़ा,
हम्म।
अब व्यावहारिक है।
बहुत अव्यवहारिक है, वो पॉसिबल नहीं हो पाता है।
जी।
अब बात रह गई कि इसको डैमेज कंट्रोल करने के अब रास्ते निकाले जाएंगे, जो मुझे लग रहा है, चाहे वो ऑनरेबल सीजेआई के लेवल पर हो, चाहे गवर्नमेंट के लेवल पर हो, चाहे Prime Minister के लेवल पर हो।
जी।
क्यों? क्योंकि जब तक डैमेज कंट्रोल नहीं होगा और वो भी इमीडिएटली और अर्जेंट बेसिस और जल्दी नहीं होगा, तो इसमें मनोज जी जो इसका इनडायरेक्ट इम्पैक्ट आने जा रहा है, जजेस का जुडिशरी में बहुत कुछ नहीं फर्क पड़ेगा, बट जो पब्लिक का फेथ है जस्टिस डिलीवरी सिस्टम में, वो डगमगा जाएगा।
जी।
आज के बाद ऐसा लगेगा कि कहीं ना कहीं क्या मेरे साथ कहीं कोई ऐसा डिस्क्रिमिनेशन हुआ है कि मेरा कोई मैटर कोई पर्टिकुलर किसी जज के यहाँ जानबूझ करके दे दिया गया क्या, जिससे कि वो उसका डिसीजन अफेक्टेड हो सकता है। तो ये बड़े फार रीचिंग इसके इफेक्ट है। और लेकिन अब भी कितना जल्दी डैमेज कंट्रोल होता है, कितना जल्दी सिचुएशन को पैचअप कह सकते हैं हम लोग, जितना जल्दी ये मिलजुल करके इसका रास्ता निकलेगा, अदरवाइज ये हमारे डेमोक्रेसी के लिए वास्तव में एक बहुत बड़ा खतरा है।
अग्रवाल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जस्टिस एस एन अग्रवाल साहब। अब क्या, अब क्या रास्ता अपनाया जा सकता है, क्योंकि गतिरोध तो है, गतिरोध मुख्य न्यायाधीश और बाकी न्यायाधीशों के बीच है। चूंकि अब Press Conference हो चुकी है तो मामला बड़ा गंभीर है और मुख्य न्यायाधीश भी कहेंगे कि भाई आपको कम से कम मीडिया में नहीं जाना चाहिए था जिस बात का जिक्र आप कर रहे हैं। तो अब क्या व्यवस्था हो सकती है, अब क्या चीज हो सकती है, क्योंकि कुछ लोग कह रहे हैं, कुछ पुराने जस्टिस हैं, रिटायर्ड जस्टिस हैं, उनका यह कहना है कि इन जजों के ऊपर महाभियोग चलाया जाना चाहिए, इनको अब उस व्यवस्था में नहीं रहना चाहिए। कुछ और कह रहे हैं, बहुत सारी प्रतिक्रिया आ रही है, दुर्भाग्यपूर्ण बात तो है, लेकिन अब क्या रास्ता निकाला जा सकता है इस गतिरोध को खत्म करने के लिए, व्यवस्था को बेहतर करने के लिए?
मनोज जी, मेरा ये कहना है कि मतलब ये जो हमारे कॉलेजियम के पांच सीनियर मोस्ट जजेज हैं, अभी इन्होंने जो है दो दिन पहले कॉलेजियम हुआ जिसके अंदर उन्होंने रिकमेंडेशंस करी और यूनानिमस रिकमेंडेशंस हुई for elevation to the Supreme Court and also for elevation as Chief Justice of the High Court.
ji
जब कॉलेज सुप्रीम कोर्ट के का कॉलेजियम कंसेंसस कंसेंसस अराइव कर सकता है तो इसका समाधान भी कंसेंसस से ही अराइव हो सकता है। ये Press Conference हुई है, अभी भी मैं मेरा ये मानना है कि ये अगर हमारे वरिष्ठ जजेज और सारे सुप्रीम कोर्ट के अन्य माननीय जजेज इकट्ठे बैठ जाएं और इकट्ठे बैठ करके कोई सॉल्यूशन निकालें और नेशन को ये बताएं कि रियल प्रॉब्लम क्या है, क्योंकि अब ये बात पब्लिक डोमेन में आ चुकी है, क्लैरिफिकेशन तो आनी पर चाहिए जो है, जिससे लोगों का भ्रम, जो तरह तरह के क्वेश्चन उनके माइंड में पैदा हो रहे हैं वो दूर होने चाहिए। और मेरी ओपिनियन में मतलब सब, सभी जजेज को, जो आज हमारे सुप्रीम कोर्ट की 25 जजेस की स्ट्रेंथ है, इकट्ठे मिलकर के एक डिक्लेरेशन करना चाहिए कि ऐसा कोई सीरियस इशू नहीं है जो कि जिससे कि आम आदमी का न्याय प्रणाली के अंदर जो है विश्वास बना रहे, क्योंकि हमें उस विश्वास को रीइंफोर्स करना है, मतलब उस विश्वास को डगमगाना नहीं है। आज इस डेमोक्रेसी में जुडिशरी एक बड़ा इंपॉर्टेंट इंडिपेंडेंट पिलर है जिसको कि ये डैमेज कर, फर्दर डैमेज होने से बचाना होगा।
जी, अग्रवाल साहब, जिस बात का जिक्र जस्टिस अग्रवाल कर रहे हैं, क्या ऐसी बात भी होनी चाहिए थी कम से कम बाहर आने की बजाय मुझे लगता है कि बैठ के चर्चा कर लेनी चाहिए थी, क्योंकि ये गलत संदेश तो गया है।
देखिए उससे मैं देखिए
ऐसा ऐसा ज़्यादातर लोगों का कहना है, जो जो न्याय की व्यवस्था से जुड़े हुए लोग हैं उनका ये कहना है।
मैं पहले ही कह रहा हूं कि दुर्भाग्यपूर्ण है, पर मजबूरी थी, तो ये मजबूरी हो चुकी थी।
जी
पर अब इसका समाधान कैसे हो?
हाँ, ये बड़ा सवाल है कि कैसे समाधान हो, गतिरोध कैसे खत्म हो।
समाधान इसका समाधान इसका यही है कि देखिए, माफ़ कीजिएगा, कोई मैं, मैं किसी के ऊपर कोई आक्षेप नहीं लगा रहा, पर एडमिनिस्ट्रेटिवली चीफ जस्टिस का काम, chief justice is first amongst the equals, ये काम होता है एडमिनिस्ट्रेटिवली।
जी जी, वही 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 बात शायद पत्र में भी की गई।
अभी हमने थोड़े दिन पहले, अच्छा मैंने पत्र नहीं पढ़ा, अभी थोड़े दिन पहले एक बहुत जाने मैंने वरिष्ठ अधिवक्ता को अपना गाउन उतार के अलग रखना पड़ गया था।
जी। जी।
मतलब बार भी नहीं ढंग से कंट्रोल में रह रही, आज तक ऐसा पहले नहीं हुआ।
जी।
आज चार सीनियर मोस्ट जजेस नेक्स्ट टू चीफ जस्टिस, तो चार एक साथ बैठने, इसका मतलब गंभीर विषय तो कहीं ना कहीं है।
जी।
मतलब एडमिनिस्ट्रेटिवली एक पर्सन सही ढंग से कंट्रोल नहीं कर पा रहा।
तो एक तो समाधान ये है, पता नहीं व्यवस्था में ऐसा सिस्टम है नहीं कि चीफ जस्टिस को for the time being chief का पद छोड़ के जज बने रहना चाहिए। और फिर
मुरारी जी, आपकी प्रतिक्रिया क्या है? क्योंकि आप आप बेहतर समझते हैं इस पूरे मामले को।
मैं एक चीज़ पूरी कर लूँ,
नहीं, ऐसा है नहीं, मैंने मनोज जी आपको बताया
जी जी जी
ऐसा ऐसा है नहीं,
था, ऐसा
जी
तरीका है नहीं, मैं पहले ही कह रहा हूँ
कोई अरेंजमेंट नहीं है और
जी
ऐसा कोई तरीका नहीं है।
<clears throat> कॉन्स्टिट्यूशनल इम्यूनिटी मिली हुई है इन लोगों
उसके बाद ये नहीं कि छः महीने साल भर चर्चाएँ चलती रहें, एक महीने का टाइम पीरियड दिया जाए। एक महीने के टाइम पीरियड में चीफ जस्टिस ये चारों जज पूरी पच्चीस की मजलिस बैठाएँगे तो कुछ नहीं होगा। पाँच ये बैठ जाएँ, साथ में लॉ मिनिस्टर और अटॉर्नी जनरल बैठे, क्योंकि उनके बैठे बिना काम नहीं चलेगा।
जी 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 जी।
ये समय आ गया एक महीने के अंदर अंदर इम्पीचमेंट का कोई व्यवहारिक तरीका और अपॉइंटमेंट का व्यवहारिक तरीका।
ये अपॉइंटमेंट को लेकर भी सर, क्योंकि सरकार से जिस तरीके से कॉलेजियम सिस्टम को लेकर टकराव हो रहा है न्यायपालिका का, वो भी एक बड़ी परेशानी है,
तीस दिन
देखिए
उस पर भी सहमति नहीं बन पा रही।
देखिए साथ साथ
इसको लेकर भी कानून मंत्री रविशंकर प्रसाद कई बार बोल चुके हैं कि ये सिस्टम बेहतर नहीं है, हम सुधार चाहते हैं, लेकिन लेकिन न्यायपालिका में जो बैठे लोग हैं वो सुधार के लिए तैयार नहीं।
देखिए जब एग्जैक्टली फिर वहाँ इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी की बात आ जाती है और वहाँ कहीं किसी तरह का इंटरफेरेंस जुडिशरी को भी पसंद नहीं है।
जी
तो ये यही एक प्रॉब्लम है जो मैंने आपको कहा कि परमानेंट जजेज हैं और सीनियर जजेज हैं, बाहर से कहीं कोई किसी तरह की कोई नहीं कि इनके खिलाफ कोई इंक्वायरी हो सकती है, ना कोई इनके खिलाफ कोई क्वेश्चन पूछ सकता है, और टोटल हंड्रेड परसेंट कॉन्स्टिट्यूशनल इम्यूनिटी है।
जी जी।
तो ये करेंगे तो अपने ही लेवल में अपने ही मनोज ये कोई ना कोई इंटरनल मैकेनिज्म निकाल के कोई रास्ता निकलेगा।
और उस बैठक में
जी।
और उसी बैठक में रूल्स निश्चित करा दिए जाएँ कि कैसे बेंच बनेंगी और उन्हें चीफ जस्टिस को फॉलो करना पड़ेगा।
और और इसको डैमेज कंट्रोल करना होगा और जो ट्रांसपेरेंसी जो ट्रांसपेरेंसी मांग रहे हैं जजेस या उनकी भी बातें सुननी होगी, जो सीजीआई की जो बात है वो भी सुननी होगी। कहीं कहीं कोई कहीं कोई प्रॉब्लम है तो उसको सेट सॉर्ट आउट करना होगा। मुझे जो लगता है।
ये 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 बिल्कुल ठीक बात कही है एडवोकेट अधिवक्ता तिवारी साहब ने कि कहीं ना कहीं जो चीज़ें हैं उनको ख़त्म करना होगा, वो बातें कैसे ख़त्म हो, परेशानियाँ कैसे ख़त्म हो, और अगर वो ख़त्म होती तो शायद ये तस्वीर देखने को नहीं मिलती। ज़्यादातर लोग ये कह रहे हैं कि ये दुर्भाग्यपूर्ण है, ये नहीं होना चाहिए, क्योंकि देश की न्यायपालिका पर, देश की न्याय व्यवस्था पर पूरे देश को भरोसा है। लेकिन जब देश के कुछ न्यायाधीश ही उसी व्यवस्था से आए हुए लोग कहते हैं कि लोकतंत्र को खतरा है, तो सोचना मजबूर होता है, लोगों की मजबूरी हो जाती है। लेकिन अब इस गतिरोध को ख़त्म कैसे किया जाए, इसकी भरपाई कैसे हो, ये न्यायपालिका में बैठे लोगों को ही तय करना है, ये सत्ता में सरकार में बैठे लोगों को ही तय करना है और संसद में बैठे लोगों को ही तय करना है। लेकिन देखना होगा कि अब वो कौन सा फार्मूला निकल कर आता है जिससे ये सारी चीज़ें हो पाती हैं। सभी मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया करना चाहता हूं जो इस पूरी परिचर्चा में मेरे साथ मौजूद थे। खबरों के इस सफर में इतना ही, बाकी की खबरों के लिए आप चलते रहिए समय न्यूज़ नेटवर्क के साथ।